जौला मुखी बिधानसावा क्षेत्र के चंगर क्षेत्र के खुंडिया एकाई द्वारा शवनम हत्यकान के बिरोध में धर्नापदर्शन किया गया अखिल भारती बिधारती परशन ने मांग की है कि अगर इस मामले को पुलिस परशाशन द्वारा जल से जल ना सुलजाया गया तो बिधारती परशन उगरपरदर्शन करेगी परिशन ने कारेक कारणी पर सवाल उठाते हुए कहा कि पुलिस द्वारा मामले को आत्म हत्या बताया जाना बहुतिन निंदनीय है जबकि शब मिलने के बाद ही पूरे बजार में अटकले लगाई गई कि ये एक हत्या का मामला है इस बारे में अंकुष दिवान परदेश कारेकानी सदस्या ने बताया कि खुंडिया एकाई ने आज शबनम हत्याकान के बिरोध में परदर्शन किया है उन्होंने मांग करते हुए कहा कि इस पूरे मामले की निश्वक्ष जांच की जाए साथ ही धलियारा कॉलेज के लैव अटेंडन द्वारा चात्रा के साथ की गई अश्रील हरकत की बिदार्थी परशद करे शब्दा में निंदा करती है और परदेश सरकार से ये मांग करत करती है कि उस लैव अटेंडन को जल्द से जल्द बरखास्त किया जाया अनथ्या विदार्थी परशद इसके बिरोध में करापरदर्शन करेगी कांगरस के मंडी संस्थीक शेत्र के प्रभारी संजदत ने कहा कि परधान मंतरी मोदी अपनी पांच साल की उपलब्दियों की चर्चा नहीं कर पा रहे हैं जबकि सरकार की पांच साल की कारगुजारियों पर ही जनता बोर्ट देती है उन्होंने कहा कि 2014 में मोदी ने अच्छे दिनों का वाइदा किया था जिसे देश की जनता तलाश कर रही है पत्रकारों से बाचित करती हुई संजिदत ने कहा कि मोदी 2014 में कि ये वाइदों पर मोदी बात नहीं कर रहे हैं उन्होंने कहा कि मोदी की सबसे बड़ी विफलता अपनी प्लबजियों पर बात नहीं करना है संजेतत ने कहा कि सर्जिकल स्टाइक पर राहुल गांदी ने इंडियन एर फोर्स को बधाई दी उन्होंने कहा कि सर्जिकल स्टाइक इससे पूरु भी कांगरस के शाचन में भी हुई है मगर उसे मोदी दोरा मुबाइल पर खेली गई गेम बताना शहीतों का अपमान है उन्होंने कहा कि कांगरस ने सेना का कभी भी इस्तमाल चुनाब परचार के लिए नहीं किया मगर भाजपा के नेता मोदी की सेना कहकर सेना का अपमान कर रहे हैं उन्होंने कहा कि मंडी से सांसद रहे रामशुरूप शर्मा पांच साल तक अपने कारेकाल के नाम पर बोट नहीं मांग रहे हैं बलकि वे अब भी PM और CM के पीछे चुपकर अपने ढाल बना कर बोट मांग रहे हैं उन्होंने कहा कि भाजपा चुनाप का इस्तमाल जूटे बाइदे करने के लिए करती है उन्होंने कहा कि भाजपा बताये कि स्वंतरता संगराम में उनके किस नेता ना हिस्से लिया जबकि इंद्रा गांधी और रजीव गांधी ने देश की एकता और अखंटा के लिए अप बाचपा उपदेख्ष सोलल में एक बैटक के दोरान कांगरिस पर जमकरबर से उन्होंने कहा कि कांगरिस को अपनी हाद सामने दिखाई दे रही है इसलिए बैब बॉकलाहट में अनाफ शनाफ बियानवाजी कर रहे हैं पुरू मुख्या मंतरी भीरवदर से द्वारा मंडी के परत्याशी राम सरूप को कायब बताने वाली टिपनी पर गणेश दत बेहद शुर्क नजर आए उन्होंने कहा कि भीरवदर से बुजूर्ग हो चुके हैं शायद यही वज़ा है कि उनकी यांके कमजोर हो चुकी है यही करन है कि राम सरूप जो अहमेसा जनता की बिश रहते हैं बें उन्हें दिखाई नहीं दे रहे हैं उन्होंने कहा कि कांगरेस के शीरस के नेता जब दान मंतरी पर टिपनिया कर सकते हैं तो उनके अन्य नेताओं से अच्छी उमीद नहीं की जा सकती है उन्होंने कहा कि आज कागरेस कीचड में डूवी बैस बन चुकी है जो सिर्फ कीचड उच्छानने के अलावा कुछ नहीं कर सकती है पुरू मुख्या मंतरी बीरवदर सीं द्वारा मंडी के परत्याशी राम सरूप को गायब बताने वाली टिपनी पर गनेश तत बेहद शुर्क नजर आए उन्होंने कहा कि बीरवदर सीं बजर्ख हो चुके है शायद यही वज़ा है क्यों उनकी यांके कमजोर हो चुकी है यही कारन है कि राम सरूप जो हमें साच जनता के बीछ रहते हैं य। एन्होंने कहा कि कांगरेस के शीरिस के नेता जब परदान मंतरी पर टिपणिया कर सकते हैं तो उनके अन्य नेताओं से अच्छी उमीद नहीं की जा सकती बाच्वा उपादेक्स गिडिश्दत ने बताया कि नरेंदर मोदी की रैली को सफल बनाने के लिए रणनेती त्यार की गई जिसके तहट कानून विवस्ता रैली की संख्या और याताद विवस्ता कैसे दुरुष्ट हो इसको लेकर चर्चा की गई उन्होंने बताया कि आज सबी कार्यकरता अपने प्रिये परदान मंतरी नरेंदर मोदी को सुनना चाहते हैं इसलिए यह अनुमाल लगाया जा रहा है कि इस बार सोलन में करीबन एक लाग कार्यकरता जूटेंगे और यह एक विशाल रैली होगी उन्होंने कहा कि उनका नारा है कि इस बार बाचपर चार सो पार और हिमाचल में चार की चार इस लक्षक को बैपाने के लिए अगरसर है और जिसे बैहर हालात में हासिल करके रहेंगे